आपको class 11th का जो 15 मार्च के दिन वार्षिक पेपर होने वाला है उसमें अधिक अंक चाहिए तो आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। टेन नंबर का रहेगा आंसर पैसेज, उसका स्क्रीनशॉट यहाँ से लीजिए, बढ़िया तरीके से पढ़ लीजिएगा एक बार। यहाँ से क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ से सारे प्रश्नों के आंसर लिख लीजिएगा। क्वेश्चन टू आपका फोर नंबर का रहेगा, इसमें आपको नोट्स और समरी लिखना है, तो यहाँ से प्रश्न का स्क्रीनशॉट लीजिए। यहाँ से देखिए इस तरह से क्वेश्चन पूछा रहेगा आपको, इसमें पैसेज में नोट्स बनाने हैं और समरी लिखना है। तो ये देखिए नोट्स का पहला पॉइंट यहाँ से लिखिएगा, तो ये समरी का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको फोर नंबर का नोटिस दिया रहेगा, तो यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट बढ़िया से ले लीजिए। इसके बाद में इसी के अथवा में आपको एडवर्टाइजमेंट देना है। क्वेश्चन नंबर थ्री का ही ये यहाँ से फोर सेल के लिए एडवर्टाइजमेंट दे दीजिएगा। क्वेश्चन फोर में आपको डुप्लीकेट मार्कशीट के लिए एप्लीकेशन लिखनी है, तो यहाँ से इसे कंप्लीट कर लीजिएगा और ये यहाँ तक, इसे यहाँ तक, ठीक है। एप्लीकेशन के अथवा में आपको लेटर दिया रहेगा, तो यहाँ से देखिए ये लेटर आएगा आपका ब्रदर और सिस्टर की मैरिज का, देखिए तो यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कर लीजिएगा कंप्लीट। क्वेश्चन फाइव में आपको एनएसएस कैंप के ऊपर से आर्टिकल बनाना है, तो यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। और इसी के अथवा में आपको आर्टिकल के अथवा में रहेगी रिपोर्ट, रिपोर्ट देना है ग्रो मोर ट्रीज के लिए, तो इसे बढ़िया से पढ़ लीजिएगा और अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स से आपका सेक्शन सी स्टार्ट हो गया है। सिक्स और सेवन में आपकी टेन नंबर की ग्रामर रहेगी, तो ये ग्रामर आपको कोई पाँच करनी है, इनके सभी के आंसर यहाँ पर मैंने लिख भी दिए हैं। इसके बाद में यहाँ से ये डू एस डायरेक्टेड रहेंगे, ये भी फाइव नंबर के, ये पहले क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट और इसके बाद में ये सभी के इनके आंसर। क्वेश्चन एट में फिर से आपको पैसेज दे दी गया है, तो यहाँ से पैसेज का स्क्रीनशॉट, ये इसके क्वेश्चन और ये इसी के नीचे इनके सभी के आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको दो क्वेश्चन दिए रहेंगे, ए और बी में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो ए है इसमें नाइन का, इसका ये स्क्रीनशॉट लीजिए प्रश्न का, यहाँ से ये क्वेश्चन है, यहाँ से ये सारे क्वेश्चन और ये सभी के आंसर। नाइन का जो आपका क्वेश्चन नाइन का जो बी है उसमें लेसन टू से आपको एक पैसेज दिया गया है, तो यहाँ से ये पैसेज है और ये इसका क्वेश्चन और ये सारे के आंसर यहाँ तक। क्वेश्चन नंबर जो टेन है वहाँ से आपके सारे क्वेश्चन आंसर शुरू हो गए हैं।